नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप की स्पीड को आप कैसे बढ़ा सकते हो। सिर्फ तीन सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और आप इन तीन सेटिंग्स के बारे में अगर आप जान गए तो आप कसम से बात मानिए कि आपका कंप्यूटर कभी भी स्लो नहीं चलेगा और हमेशा स्पीड के साथ में चलेगा। कोई भी अगर आप ड्राइव को ओपन करते हो या फिर किसी भी इंटरनेट डाटा को ओपन करते हो या फिर किसी भी फाइल को अगर आप ओपन करते हो, तुरंत ही झट से आपका सिस्टम तुरंत यहाँ पे चालू हो जाएगा, वो फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि कैसे वो तीन सेटिंग्स को आपको अपने सेटिंग पे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है यहाँ पे रन, और रन यहाँ पे टाइप करने के बाद में यहाँ पे आपको एंटर दबा देना है। और एंटर यहाँ पे दबाने के बाद में सबसे फर्स्ट यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको दिख सकता है क्लीनर एम जी आर, यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पे आपको सबसे पहले सी ड्राइव यहाँ पे सेलेक्ट करनी है, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम होती है सी ड्राइव से ही होती है, तब आपका सिस्टम यहाँ पे स्लो चलता है। तो यहाँ पे ओके कर देना है आपको। सबसे पहले ओके करने के बाद में यहाँ पे जो भी यहाँ पे आपका फाइल यहाँ पे जो भी आपको डिलीट करनी है, जो भी आपको नहीं चाहिए, तो उन फाइलों को यहाँ पे टिक करिए और टिक करने के बाद में यहाँ पे आपको ओके कर देना है। और ओके करने के बाद में यहाँ पे डिलीट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जो भी अनवांटेड जो भी यहाँ पे फाइलें होंगी आपके सिस्टम के साथ में जो इंस्टॉल हुई हैं वो यहाँ पे डिलीट हो जाएंगी। दूसरी यहाँ पे सेटिंग आपको करनी है, यहाँ पे आपको रन के ऊपर आपको क्लिक करना है। रन के ऊपर क्लिक करके एंटर दबा देना है और यहाँ पे आपको सर्च कर देना है प्रेफेच। जैसे कि यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं प्रेफरेच, यहाँ पे आपको स्पेलिंग आपको ध्यान रखना है, स्पेलिंग आपके यहाँ पे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये जो आपका ऑप्शन है, जो पेज है, यहाँ पे खुल के नहीं आएगा। तो यहाँ पे प्रेफरेज की spelling P R E F E T C H है, यहाँ पे आपको ध्यान देना है। और इतना आपको सर्च करने के बाद में यहाँ पे आपको ओके कर देना, तो ये आपका एक पेज खुल के आ जाएगा। तो ये सभी जंक्स फाइलें हैं, इनको आपको डिलीट करना है। तो कंट्रोल ए से आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद में डिलीट बटन प्रेस कीजिए और इन सभी को आपको डिलीट कर देना है। और उसके बाद में यहाँ पे आपको कट कर देना है। तीसरा यहाँ पे अप्लाई करना है, एक सेटिंग और है यहाँ पे जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे आपको रन के ऊपर आपको क्लिक करना है। रन के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको इंटर दबा दे-, दबा देना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको परसेंटेज यहाँ पे टाइप कर देना है। परसेंटेज लिखने के बाद में यहाँ पे आपको टेम्प्ट यहाँ पे डाल देना है, जैसे कि यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और उसके बाद में लास्ट में आपको यहाँ पे परसेंटेज यहाँ पे डाल देना है, टाइप कर देना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे आप यहाँ पे ओके करोगे तो यहाँ पे जितनी भी जंक्स फाइलें होंगी, जो भी अनवांटेड जो भी फाइलें होंगी यहाँ पे आ जाएंगी। उसके बाद में कंट्रोल ए से आपको सेलेक्ट करना है और डिलीट बटन दबा करके इन सभी को आपको डिलीट कर देना है। तो ये जो तीन सेटिंग है दोस्तों, काफ़ी अच्छी सेटिंग है जो मैंने आपको बताया हूँ। और इससे क्या होगा कि आपका सिस्टम कभी भी स्लो नहीं होगा। जो भी आप अपना ड्राइव खोलोगे, फ़ोटो खोलोगे या फिर कोई भी एप्लीकेशन को अगर आप ओपन कर रहे हो तो यहाँ पे बिना कोई देरी लगाए यहाँ पे तुरंत इनेबल हो, तुरंत चालू हो जाएगा आपका सिस्टम। कोई भी फाइलें होगी तुरंत खोलोगे तुरंत खुल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। इसको अगर आप क्लोज करोगे कर दोगे तुरंत यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। इसको फुल करोगे तो फुल हो जाएगा। कोई भी यहाँ पे आप ड्राइव को ओपन कर सकते हो, कोई भी आप एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो, कोई भी आप सेटिंग के साथ में यहाँ पे छेड़छाड़ कर सकते हो। कोई भी सेटिंग को ओपन करोगे तुरंत यहाँ पे सेटिंग आपकी खुल जाएगी। कोई भी ड्राइव खोलोगे तो तुरंत ड्राइव यहाँ पे खुल जाएगी। कोई भी यानी कि आपका सिस्टम तुरंत यहाँ पे फास्ट चलने लग जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर प्रेस कर दीजिएगा।